जी हाँ अगर हम ध्यान से देखे तो लगभक्स आठ से आठ मिनिट की यात्रा के बाद लाइंडर अपनी होरिजेंटल विलोसिटी को लगातार कम करते हुए अपने उचाई अभी के उचाई की समझ 24-24 किलोमेटर की उचाई प्राप्त कर चुका है अब तक के आकड़ी को देखते हुए हम कह सकते हैं कि लाइंडिंग पूरी तरह से नामिनल है यहाँ पर हम देख सकते हैं कि होरिजेंटल विलोसिटी लगातार कम होती हुए दिख रही है तरह, बार करते हैं, हम बार करते हैं तो लाइंडल वantics मेरा आई मु59 मेरा, हुएmondकी बार करते हैं अ यहां अभी आप देख सकते हैं कि lander की horizontal velocity लगवग लगवग बस 720 meter per second हो गई है लगवग लगवग हम यह कर सकते हैं कि 900 meter per second velocity को कम किया जा चुका है at the same time we can see the altitude of the lander is just 17 17.8 kilometer from the moon surface which is going to be around 7.4 at the end of the rough breaking phase is face के बात हम जाएंगे towards the attitude hold phase where we will be expecting sensor update from the laser and car band altimeters we can see the visualization of the lander module moving towards the moon surface the current altitude is nearly 15.2 kilometers and the distance traveled is 754 kilometers we can also see the image that the lander imager camera has been providing जी हां इस रफ ब्रेकिंग phase के दवरान 800 newton के चारो थ्रोटवल इंजन अपने कार्य को पूरी तरह से अंजाम दे रहे हैं और लाइंडर के horizontal velocity को लागातार कम कर रहे हैं अब तक लाइंडर लगभग लगभग अपने 75-80% की आत्रा को पूरा कर चुका है अभ्स घिक अज़ करन बडूख एंडरत की आतिओ अआपए अश्राय अचिवानिड तरह से अंपने iू चब्या具 रिड़ा अट्यो मीड पनेंट खींटा थीओ एंग neural film शूर्त